जय माता दी भक्तों, आज का जो वीडियो है बहुत धमाकेदार, बहुत एक्साइटेड और बहुत ही जानकारी भरा होने वाला है उन व्यक्तियों के लिए। वैसे तो टैगलाइन से समझ गए होंगे, क्या आप मार्च के महीने में जन्मे हो या आपका जन्मदिन मार्च के महीने में आता है, तो कुछ खास बातें, कुछ खास उपाय, कुछ खास जानकारी आपको बताने जा रहा हूँ। जो भी व्यक्ति, अगर किसी के बच्चे हैं या किसी का रिश्ता है या खुद वो मार्च के महीने में जन्मे हैं या किसी भी व्यक्ति का अगर जीवन मार्च के महीने जन्मे व्यक्ति के साथ जुड़ने जा रहा है, या कुछ भी जानकारी आप मार्च के व्यक्ति को देखते ही पहचानना चाहते हो कि इसका स्वभाव कैसा होगा, इसकी पर्सनैलिटी कैसी होगी, इसका व्यक्तिगत जीवन कैसा होगा। आप अगर मार्च के महीने के लोगों के साथ जुड़े हुए हो या आपके घर में कोई मार्च के महीने में जुड़ा हुआ है, तो आपको करना क्या है ना, आपको मेरी वीडियो पूरी सुननी है। बहुत काम की वीडियो बताने जा रहा हूँ, बहुत अच्छी जानकारी देने जा रहा हूँ। अगर आपका जन्म मार्च के महीने में हुआ है तो ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कुछ खास बातें मैं आपको बताऊंगा। astrology के अनुसार यदि आपका जन्म किसी भी साल के मार्च के महीने में हुआ है ना, तो शास्त्र कहता है कि आप यात्राओं के शौकीन होंगे, दिखने में बहुत आकर्षक होंगे, बहुत अट्रैक्टिव होंगे और बहुत ज़्यादा मिलनसार भी होंगे। मिलनसार मतलब कि आपकी जो नेचर होगा ना वो जॉली होगा बिल्कुल, मतलब किसी के साथ भी घुल मिल जाना, आपको कहीं भी ऊपरी चीज़ नहीं लगेगी, मतलब कि बिल्कुल ऐसा नहीं लगेगा कहीं नए जगह में आए हो। उन व्यक्तियों के साथ जो व्यक्ति मार्च में जन्मे है वो व्यक्ति खुद उस जगह को अपना बना लेते हैं, उन लोगों को अपना बना लेते हैं जो मार्च में जन्मे हैं। साथ ही साथ बता दूं, शास्त्र क्या कहते हैं कि ये व्यक्ति जो है ना, जैसे मैंने कहा कि यात्राओं के शौकीन होंगे, आकर्षण का केंद्र बने रहेंगे। आपका जो फ्रेंड सर्कल होगा, जिसे यानी कि दोस्ती यारी आपकी काफ़ी ज़्यादा बड़ी होगी, मतलब ग्रुप आपका बहुत बड़ा होगा। आपकी इंट्यूशन पावर शार्प होगी। इंट्यूशन पावर मतलब पहली से आप भाप लोगे कोई चीज़ क्या होने वाली है या हो सकती है, या आपके जो सजेशन होंगे किसी भी सिचुएशन को देख के वो काफ़ी हद तक सही जाने वाले हैं। जितने नॉर्मल दिखाई देने वाले ये व्यक्ति होते हैं ना, उतने ही ज़्यादा विचारों से अधिक एम्बिशियस होते हैं। मतलब आप किसी भी व्यक्ति को देखकर ये नहीं बोल सकते, जो भी व्यक्ति मार्च में जन्मा होगा ना, आप उसको देखोगे ये नॉर्मल है यार, ये कुछ नहीं मेहनत करता होगा या कुछ नहीं करता होगा, बट वहीं वो इतने एम्बिशियस होंगे किसी भी चीज़ को लेकर कि उनको अगर कोई चीज़ अगर वो करने की ठानते हैं ना, तो उनको वो पाना ही पाना है। मार्च में जन्मी युवतियाँ, खासकर जो फीमेल है, फीमेल जातक है यानी कि महिला जो है, वो सजने संवरने की शौकीन होती है।
साथ ही साथ एडवेंचरस होती हैं, रहस्यमयी चीज़ें इन्हें बहुत लुभाती है। मतलब कहीं भी अगर कोई चीज़ इनको पता लग जाए ना कि यहाँ पर कोई रहस्य छुपा है या यहाँ कुछ रहस्य वाली बात है, तो वहाँ पर इनका इंटरेस्ट लेवल बहुत हाई रहता है, बहुत ज़्यादा सोचते हैं उस चीज़ के बारे में। यदि आप अपनी चंचलता पर कंट्रोल कर लेना तो आप सब पर छा जाएंगी। मतलब खासकर फीमेल जो जातक हैं, फीमेल कैंडिडेट हैं, उनके लिए मैं बोल रहा हूँ, जो भी महिलाएं मार्च में जन्मी है ना, अगर वो थोड़ा सा उनको अपनी चंचलता पे थोड़ा सा एक कंट्रोल रखना पड़ेगा। ये थोड़े से चंचल स्वभाव के होते हैं तो बहुत जल्दी जल्दी एक्साइटेड हो जाते हैं, तो इनको क्या करना है ना, अपनी चंचलता पे कंट्रोल रखना है। और अगर ये कंट्रोल रखेंगे तो फोकस सिर्फ इन्हीं की तरफ होगा और किसी की तरफ नहीं होगा। अपने कार्य के प्रति आप इतने फोकस रहते हो कि दुनिया आपके कदम चूमेगी। बस चंचलता को कंट्रोल में करके आपने कोई भी कार्य करना है। अब अगर लोग आपसे पूछें, जो भी व्यक्ति मार्च के महीने में यानी कि साल के तीसरे महीने में पैदा हुआ है ना, उनसे अगर कोई भी उनके पर्सनालिटी का राज पूछेगा ना, ये मैं इस वीडियो के माध्यम से बताने जा रहा हूँ। मार्च में जन्मे युवक हों चाहे युवतियाँ हों, क्वालिटी इनकी ये है कि ये लोग जिम्मेदारियों के पदों पर अपनी योग्यता दिखाकर सक्सेसफुल होते हैं। मतलब अगर कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी इनको दे दी जाए, कोई भी कार्य इनको करने के लिए दे दिया जाए, तो वहाँ पर ये अवश्य ही सक्सेस हो जाते हैं, क्योंकि अपना हंड्रेड परसेंट देते हैं। किसी भी सब्जेक्ट पर बोलने या लिखने से पहले उसके बारे में पूरी इंफॉर्मेशन प्राप्त कर लेना चाहते हैं। मतलब अगर चाहे वो बच्चा एजुकेशन ले रहा है या कोई भी चीज़ करने की सोच रहा है, तो पहले वो पूरी की पूरी जानकारी उसकी इकट्ठा करेगा और उसके बाद ही उस पर कोई भी चीज़ लिखेगा या बोलेगा। बिना किसी जानकारी के ये कोई डिसीजन नहीं लेते हैं। आप लॉ और ऑर्डर पूरी तरीके से फॉलो करते हो, उसका निरादर नहीं करते हो, पूरी तरीके से उसे रिस्पेक्ट देते हो आप। कुछ लोग केयरलेस भी होते हैं, तो थोड़ा सा ध्यान रखना है, अपने स्वभाव में आपने थोड़ा सा परिवर्तन करना है। अगर कोई भी व्यक्ति जो मार्च में जन्मा है और मेरी वीडियो सुन रहा है, या आपके फैमिली में कोई भी व्यक्ति ऐसा है जो मार्च में जन्मा है, उनके साथ एक बार मेरी वीडियो ज़रूर शेयर करें ताकि उनको जानकारी हो जाए। अगर वो जीवन में कोई गलत स्टेप ले रहे हैं ना, क्या पता ये वीडियो उनके जो जीवन का गलत स्टेप उठाने से उनको रोक सकती है। अब कुछ रोचक तथ्य मैं इनको बता देता हूँ जो मार्च में जन्मे हैं। अगर मैं astrology शास्त्र यानी कि ज्योतिष शास्त्र की बात करूं तो ज्योतिष शास्त्र क्या कहता है, इस महीने में जन्मे युवाओं को नशे से दूर ही रहना चाहिए, इससे आपका करियर बर्बाद हो सकता है। तो किसी भी व्यक्ति, जो भी व्यक्ति अगर वो मार्च में पैदा हुआ है और नशे से रिलेटेड कोई भी कार्य कर रहा है तो वो प्लीज़ सतर्क हो जाए, आपका करियर ये बर्बाद कर देगा। जितने भी बच्चे जो मार्च में जन्मे हैं ना, इनको क्या करना है, इन जो अधिक ये सबसे ज़्यादा तो पहले बात करने वाले बहुत होते हैं, मतलब बतियाने वाले यानी कि बातूनी टाइप के व्यक्ति होते हैं। तो महफिल में छा जाने वाले व्यक्ति हैं ये। किसी भी ग्रुप में कहीं भी अगर ये बैठे रहेंगे तो मतलब बोलते ही जाएंगे, बोलते ही जाएंगे, बोलते ही जाएंगे। एक और चीज़ है जो इनके बारे में सोचने वाली है, अगर ये जो व्यक्ति है ना लाइफ में कभी-कभी अचानक ऐसे डिसीजन ले लेते हैं, ऐसे चेंजेस कर देते हैं जिससे आपके फ्रेंड्स हों, आपके दोस्त हों, आपके रिश्तेदार हों, रिलेटिव्स हों, वो आश्चर्यचकित हो जाते हैं। मतलब आप किसी को भी अचंभित कर सकते हो, शॉक दे सकते हो। कभी-कभी डिसीजन लेने में हिचकिचाहट भी महसूस करते हैं कि ये डिसीजन सही होगा कि नहीं होगा। आपका जो झुकाव होगा ना ज़्यादातर आध्यात्मिकता की तरफ होगा। प्रैक्टिकल अप्रोच रखने से पैसा खूब कमाते हैं ये, तो थोड़ा सा प्रैक्टिकल रहते हैं लाइफ में। मतलब किसी भी सिचुएशन को सोच विचार के नहीं, प्रैक्टिकल रह के अगर करना है और देखते हैं, आजमाते हैं, एनालाइज करते हैं और फिर वो जीवन में उस चीज़ से पैसा भी कमा लेते हैं। अब कुछ खास बातें मैं बता दूं, जो भी व्यक्ति युवक हों, युवतियां हों, मेल हों, फीमेल हों, अगर आप मार्च के महीने में जन्मे हैं ना, तो आपका लक्की डे मैं बता दूं, आपका जो लक्की डे होगा वो संडे, मंडे और सैटरडे होगा, यानी कि रविवार, सोमवार और शनिवार होगा। आपका जो लक्की नंबर होगा वो होगा तीन, सात और नौ, यानी कि थर्ड नंबर, सेवन नंबर और नाइन नंबर, ये आपके लिए लक्की रहने वाला है। तो इस दिन पे कोई भी कार्य करने की सोच रहे हो तो ये डेज आपके लिए लक्की रहेंगे। साथ ही साथ आपके लिए लकी कलर भी मैं बता दूं कि जीवन में अगर आप कोई अच्छे कार्य करने जा रहे हो तो आपका जो कलर यानी कि रंग आपका साथ देने वाला है वो है ग्रीन, येलो और पिंक, जिसे हिंदी में बोलते हैं हरा रंग, पीला रंग और साथ ही साथ गुलाबी रंग। तो आप चाहे युवक हो, युवती हो, आप ग्रीन, येलो और पिंक कलर का ध्यान रखें, इसको ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करें। ये कलर आपके बहुत सपोर्टिव हैं, बहुत लकी रहेंगे आपके लिए। और आपके लिए उपयोगी टिप्स भी मैं दे देता हूँ कि पानी में शहद मिलाकर आपने सुबह क्या करना है, प्रत्येक रविवार आप ये कार्य कर सकते हैं या रोज़ कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है। आपने क्या करना है, एक पानी का तांबे का लोटा लेना है, उसमें जल भरना है, जल में थोड़ा सा शहद मिलाना है। शहद कोशिश करो असली शहद हो, वरना डाबर की शीशी आती है वो भी आप यूज़ कर सकते हो। एक बूंद दो बूंद आपने डाला और सूर्यदेव को जल चढ़ाना है। आपने मंत्र का उच्चारण, आप जब जल चढ़ाएं तो आप ग्यारह बार इस मंत्र का उच्चारण कर सकते हैं, ग्यारह, इक्कीस, इक्यावन जैसी आपकी श्रद्धा हो, एक सौ आठ बार भी कर सकते हो। ओम सूर्य देवाय नमः।
एक बार फिर से बोल देता हूँ, ओम सूर्य देवाय नमः, ओम सूर्य देवाय नमः। इस मंत्र का आप जाप करते हुए अगर जल अर्पित करते हो, ये सबसे उपयोगी टिप्स कह लीजिए, उपाय कह लीजिए, आपका जीवन सुधारने में ना कतई भी देर नहीं लगाएगा और आपको जीवन से जो एक्सपेक्टेशन होगी, जो आप चाहते हो ना, वो आपको मिलने लग जाएगा सिर्फ और सिर्फ ये टिप फॉलो करके। तो आपने ये कार्य सुबह उठ के कोशिश करें इसे आठ बजे से पहले कर लें, आठ बजे के बाद ज़्यादा से ज़्यादा नौ बजे दस बजे से पहले कर लें। उसके बाद करने से कोई फलित नहीं होने वाला, ये ज़्यादा आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा, मतलब रिजल्ट अच्छा नहीं देगा। बाकी कुछ लोग हैं जिनकी अपनी पर्सनल प्रॉब्लम होती है तो ठीक है, अपनी पर्सनल प्रॉब्लम के हिसाब से आप जल चढ़ा सकते हो, परंतु कोशिश करें जितनी सुबह हो, जब सूर्य उदय हो, उस समय पे आप जल, जल में थोड़ा सा गंगा जल आप ज़रूर मिलाएं ताकि जल पवित्र रहे हमारा, और थोड़ा सा शहद मिला दें। आप देखिएगा ये करके आपकी नौकरी हो, पैसों की दिक्कत हो, आपके गृहस्थ जीवन में कोई परेशानी आ रही है, आपके मान सम्मान में, प्रतिष्ठा में कोई आंच आ रही है, कोई भी लीगल केस में फंस रहे हो ना, ये उपाय सबसे कारागार है मार्च में जन्मे व्यक्तियों के लिए। इसके साथ ही अगर ऐसे और वीडियोस यानी कि और जो लोग और महीनों में जन्मे उनका क्या वो जानना चाहते हो ना, तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, ज़रूरतमंद लोगों के साथ शेयर करना ना भूलें और कमेंट में आपको जय माता दी लिखना है। सभी भक्तों से निवेदन है दरबार से बने रहें। सभी भक्तों को जय माता दी, जय मां डाट काली।